France में सत्रह साल के नाहेल की हत्या के बाद दंगे भड़क उठे हैं। ट्रैफिक जांच के दौरान नाहेल की हत्या का वीडियो भी सामने आया है। मंगलवार सुबह नाहेल चेकिंग के लिए रुका नहीं, उसने अपनी मर्सिडीज आगे बढ़ा दी। इस पर पुलिसकर्मियों ने पॉइंट ब्लैंक पर उसे गोली मार दी थी। नाहेल की मौत हो गई। वह अपनी मां का इकलौता बेटा था और टेकवे डिलीवरी करता था। अल्जीरियाई मूल के नाहेल का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं था। इस घटना ने France को झकझोर कर रख दिया है। वहां के लोग काफी गुस्से में हैं। पेरिस में लगातार तीसरे दिन लोगों ने बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों ने डिवाइडर लगाकर सड़कें ब्लॉक कर दी। आगजनी की और पुलिसकर्मियों पर पटाखे फेंके। पुलिस ने आंसू गैस के गोले छोड़े और पानी की बौछारें डाली। रिपोर्ट्स के अनुसार करीब एक हजार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। झड़प की घटनाओं में 200 पुलिस अधिकारी घायल हो गए। कौन था नाहेल? कैसे मारा गया? नाहेल की मां मोनिया का रो रो कर बुरा हाल है। वह मीडिया से बात करते करते फफक पड़ती हैं, कहती हैं कि उनके बेटे को सब प्यार करते थे। वह रग्बी लीग में खेलता था। मां के अनुसार पढ़ाई में नाहेल का मन नहीं लगा। उसने इलेक्ट्रिशियन बनने के लिए कॉलेज में एडमिशन लिया था। हालांकि अटेंडेंस का रिकॉर्ड खराब है। मां ने कहा कि नाहेल मंगलवार को घर से निकलते समय उन्हें चूमकर गया था। कुछ मिनटों बाद ही पुलिस ट्रैफिक चेक से बचने के लिए भागते समय उसे पॉइंट ब्लैंक पर गोली मार दी गई। नाहेल जहां नौ साल से रग्बी खेल रहा था, उस क्लब के प्रेसिडेंट ने एक फ्रेंच अखबार को बताया कि नाहेल में समाज के भीतर फिट होने की इच्छा थी। वह उन बच्चों में से नहीं था जो ड्रग्स में फंस जाते हैं या अपराध करते हैं। सोशलिस्ट पार्टी की नेता ओलिवियर फॉरे ने कहा कि रुकने से इनकार पर आपको हत्या का लाइसेंस नहीं मिल जाता। गणतंत्र के सभी बच्चों को न्याय का अधिकार है। पुलिस ने नाहेल को गोली क्यों मारी? नाहेल की मां का कहना है कि जिस पुलिस वाले ने गोली मारी उसने एक अरब चेहरा देखा, एक छोटा बच्चा देखा और उसकी जान लेना चाहता था। France पाँच टीवी से बात करते हुए मां ने सिर्फ एक व्यक्ति को दोषी ठहराया जिसने उनके बेटे पर गोली चलाई, पुलिस को नहीं। मोनिया ने कहा, मेरे कई दोस्त पुलिस ऑफिसर्स हैं, वे पूरे दिल से मेरे साथ हैं।